सत्यभामा का घमंड। जब भगवान श्री कृष्ण की पत्नी सत्यभामा ने नारद मुनि को कर दिया अपने पति का दान। भगवान श्री कृष्ण की आठ रानियां थीं, जिनसे दो पहली रानियों का नाम था सत्यभामा और रुक्मणी। दोनों ही भगवान कृष्ण से बहुत प्रेम करती थीं, परंतु सत्यभामा में एक कमी थी। सत्यभामा को अपने पिता के धन पर बहुत घमंड था। सत्यभामा के पिता के पास स्यमंतक नामक एक मणि थी जो उन्हें सूर्यदेव ने दी थी। वह मणि रोज बहुत सा स्वर्ण देती थी। भगवान श्री कृष्ण ने रानी सत्यभामा के घमंड को तोड़ने के लिए एक लीला रची। एक बार नारद मुनि द्वारका पधारे। देवी सत्यभामा ने उनका खूब आदर सत्कार किया। जब नारद जी वहां से जाने लगे, तब सत्यभामा ने नारद जी को रोकते हुए कहा, आप ब्रह्मचारी हैं और आपको किए हुए दान से असंख्य पुण्यों की प्राप्ति होती है, अतः कृपया मेरे द्वारा दान ग्रहण कीजिए। नारद ने सत्यभामा से कहा, देवी आप रहने दीजिए, मेरे द्वारा मांगी गई वस्तु आप दान नहीं कर पाएंगी। देवी को धन का बहुत घमंड था, अतः उन्होंने कहा, ऐसी कोई भी वस्तु नहीं जो मैं दान न कर सकूं। फिर भी मैं इस हाथ में जल को लेकर आपको वचन देती हूँ कि जो भी आप दान में मांगोगे आपको दूंगी। नारद मुनि ने तुरंत भगवान श्री कृष्ण को ही दान में मांग लिया। वचन से बंधे होने के कारण सत्यभामा ने श्री कृष्ण को दान में दे दिया। फिर क्या था, भगवान श्री कृष्ण और नारद मुनि ने अपनी लीला शुरू कर दी। नारद मुनि भगवान श्री कृष्ण को जैसा आदेश देते, कृष्ण कहे अनुसार ही करते जाते। कभी वे नारद जी के पैर दबाते, कभी उनके लिए भोजन पकाते। नारद मुनि के कहने पर उठते और बैठते। सारी रानियां कृष्ण की यह दशा देखकर दुखी हो गईं। अंत में रानी सत्यभामा रोते हुए नारद जी के चरणों में गिर गईं तथा उनसे भगवान श्री कृष्ण के बदले में कुछ अन्य वस्तु मांगने की प्रार्थना करने लगी। तब नारद मुनि ने भगवान श्री कृष्ण को वापस करने के बदले में एक शर्त रखी कि देवी सत्यभामा, आपको भगवान श्री कृष्ण के वजन के बराबर स्वर्ण का दान करना होगा। सत्यभामा यह सुनकर बहुत खुश हुई और तुरंत एक तुला मंगाई, जिसके एक छोर के पलड़े पर भगवान श्री कृष्ण बैठे और दूसरे पलड़े में सत्यभामा ने अपने सभी खजाने खोल दिए। भगवान कृष्ण को उनसे तोलने लगी, परंतु भगवान कृष्ण वाला पलड़ा अपनी पूर्व स्थिति में ही बना रहा। तब सभी रानियों ने अपने सारे आभूषण उस पलड़े में रख दिए, लेकिन कृष्ण वाला पलड़ा वैसा ही रहा। तब देवी रुक्मणी ने भगवान कृष्ण को अपने मन में याद किया और सारे आभूषणों को हटाकर उसकी जगह एक तुलसी का पत्ता रखा। देवी रुक्मणी के प्रेम से भरे उस पत्ते के भार से वह तराजू का पलड़ा भारी हो गया और कृष्ण वाला पलड़ा ऊपर उठाया। तब सत्यभामा को अपने घमंड का एहसास हुआ और उन्होंने देवी रुक्मणी, भगवान कृष्ण और नारद मुनि से क्षमा मांगी। बोलो जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे राधे।